हेलो दोस्तों, welcome back free Circuit Lab में आपको स्वागत है। दोस्तों, तीन साल पहले एक घड़ी बनाया था, छोटा सा एलईडी वॉच को लेके बड़ा वॉल clock बनाया था। ये था वो वाला घड़ी। तो इसमें कागज़ का सेगमेंट बना हुआ, उसके अंदर एलईडी लगा हुआ है और पूरा सिस्टम ड्राइव हो रहा है वो हाथ घड़ी का बोर्ड से। तो आज इस वीडियो में इसको अपग्रेड करेंगे थ्री डी प्रिंटेड segment और जे एल सी पी सी बी का पीसीबी के मदद से। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हमें ज़रूरत पड़ेगा एक ऐसा हाथ घड़ी, एलईडी हाथ घड़ी चाहिए, एलसीडी में नहीं होगा। तो यह हथकड़ी एक सौ डेढ़ सौ में बाज़ार में मिल जाएगा। तो इसके अंदर एक बोर्ड मिलता है, बहुत ही पतला सा छोटा बोर्ड मिलता है, उसके ऊपर एलईडीज लगे हुए होते हैं। तो ये देखिए, इसको जलाया तो काफ़ी एलईडीज हमारा ख़राब हो चुका है। ये ऐसे हाथ देने से ख़राब हो जाता है, तो ये हमें चाहिए भी नहीं। सब एलईडी को निकाल देते हैं यहाँ से, पूरा साफ कर देंगे बोर्ड को, कोई भी एलईडी नहीं रहना चाहिए यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए कुछ टेस्ट पॉइंट्स दिया हुआ है पीछे साइड में, और आगे की साइड में जितने भी एलईडीज है वो सब उस टेस्ट पॉइंट से ही किसी न किसी तरीके से कनेक्टेड है। तो ये सब एलईडी का जो segment है इस तरह से बनती है। तो यहाँ पर एक फ़ोटो को मिरर कर लिया, उसके बाद ऊपर ऊपर में चिपका के एक फ़ोटो एडिटिंग ऐप में इस तरह से देख देख के पता लगाया कि कौन सी कनेक्शन कहाँ पर जा रही है, मतलब कि कौन सी एलईडी कौन सी टेस्ट पॉइंट के साथ जुड़ा हुआ है, ये हमें निकालना है पहले। तो ये मैंने निकाल के एक खाता में नोट कर लिया। लेफ्ट साइड में दिख रहा है कौन कौन सी एलईडी के साथ कौन कौन सी टेस्ट पॉइंट कनेक्टेड है प्लस और माइनस में, और राइट साइड में ये है कौन कौन सी टेस्ट पॉइंट के साथ कितने कितने एलईडीज का माइनस, कितने कितने एलईडीज का प्लस लगा हुआ है। मतलब सेम डाटा है, दो साइड में अलग अलग तरीके से लिखा हुआ है। यहाँ पर मैंने एलईडीज का जो नंबरिंग किया वो इस तरीके से किया, तो सारे एलईडीज का नंबर ऐसे तीस एलईडी तक जा रही है। पिछले बार कनेक्ट करने में काफ़ी समस्या हुई थी, इस तरह से बहुत सारा वायर लगाना पड़ा था, इसलिए इस बार मैं इसको एक पीसीबी में कन्वर्ट कर दूंगा। ये मैंने एक एक तार को देखिए इस तरह से कनेक्ट किया सारे पॉइंट के साथ पीसीबी में। जो टेस्ट पॉइंट्स है वो सब लेफ्ट साइड में एक लाइन में लगा दिया और बाकी सब एलईडीज इससे कनेक्टेड है। और ये ई जी ई डी ए साइट है, इसमें गरबर फाइल को मैंने जनरेट कर लिया और इस फाइल को डाउनलोड करके मैंने J L C P C B के साइट में इसको ऑर्डर किया। तो ये है J L C P C B का साइट। इसमें आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलता है, जैसे वन और टू लेयर की पीसीबी, फोर और एट लेयर की तक पीसीबी, सब दो डॉलर में पाँच पीस मिलता है। पीसीबी असेंबली सर्विस है, मतलब कि जो असेंबली कंपोनेंट्स है वो आपको सोल्डर करके ही देगा लगा के। तो जस्ट कोट नाउ बटन में क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपका जो गरबर फाइल है वो अपलोड करना होगा। तो इसमें अपलोड कर देते हैं हमारा गरबर को। ये अपलोड होते ही बोर्ड यहाँ पर आ जाएगा और इसका थिकनेस, कलर या मटेरियल वगैरह हम लोग चेंज कर सकेंगे। जस्ट इसको कलर चेंज कर देते हैं व्हाइट में। इससे क्या होगा, जो एलईडी ऊपर में लगेगा उसका लाइट अच्छे से रिफ्लेक्ट होगा और बाकी सारा पैरामीटर्स को ठीक से सेट करके इस चीज़ को सेव टू कार्ट कर दिया और इसको चेकआउट करके ऑर्डर कर दिया। लगभग एक हफ्ता या दो हफ्ता बाद ये पार्सल हमारे घर तक पहुंच गया। इसमें देखिए हमारा सारा पीसीबी यहाँ पर है।
तो इसको चलिए अनबॉक्स कर लेते हैं। इसके अंदर दोस्तों जो पीसीबी है मैंने पाँच पीस मंगाया था। इसमें क्वालिटी काफ़ी हाई आया है। जो प्रोफेशनल क्वालिटी का पीसीबी है वो बनता है जेएलसी पीसीबी का साइट से। तो आप भी ऑर्डर कर सकते हैं आपका गड़बड़ फाइल अपलोड करके। इस तरह जो कनेक्टर लगाया इसमें तेरह टेस्ट पॉइंट के साथ ये तेरह पॉइंट कनेक्ट होगी इस तरीके से। यहाँ पर जो बोर्ड है इसको वायरिंग कर दिया, वायरिंग मैंने नहीं दिखाया। तो चलिए इसके ऊपर जो सेगमेंट्स लगेगा वो सब इस तरीके से मैंने डिज़ाइन किया एक सॉफ्टवेयर में, उसके बाद थ्री डी प्रिंटर में प्रिंट किया, अलग अलग डिज़ाइन टेस्ट किया और वो सब टेस्ट करने के बाद लास्ट में मैंने ये डिज़ाइन चूज किया। यहाँ पर जो सरफेस है ऊपर का सरफेस वो वाइट होगा और साइड में जो वॉल्स बनेगी वो ब्लैक का बनेगी। इससे बेनिफिट ये होगा कि जो अंदर में लाइट जलेगी एक सेगमेंट का लाइट दूसरा सेगमेंट में लीक नहीं करेगी, तो जो सेगमेंट जलेगी उसी में लाइट दिखेगी। तो इस तरीके से चार एट डिजाइन किया और दो पॉइंट के लिए दो इस तरह का ट्रायंगल जैसा शेप डिजाइन कर दिया। अब ये जलते हुए बहुत ही अच्छा दिखेगा। अब चलिए यहाँ पर एलईडी लगाना है। तीस एलईडी ज़रूरत पड़ेगी, मैंने पचास लेके आया। ये ग्रीन क्लियर एलईडी मैंने यूज़ किया। इसमें क्या होता है, कम पावर में ही ज़्यादा ब्राइटनेस मिलता है हमें। और ये सब वॉल्स ब्लैक होने के एक डिसएडवांटेज भी है, इसमें जो लाइट है वो रिफ्लेक्ट नहीं होगी एक सेगमेंट के अंदर जो लाइट है, तो इसलिए सेगमेंट के अंदर की सरफेस को वाइट करना होगा। ये मैंने कर दिया, पेपर काट के ग्लू मार दिया यहाँ पर, तो इससे ये रिफ्लेक्ट भी करेगा और हमारा सेगमेंट का लाइट जो है थोड़ा सा बढ़ जाएगी। अब सारे एलईडी को ऐसे बेंड कर लेंगे जिस तरफ से ये होना चाहिए ऐसे, ओके। तो ये सारे एलईडी को बेंड कर लेने के बाद यहाँ पर जो एलईडी का जगह है यहाँ पर लगा देंगे सारे को, प्लस माइनस देखते हुए लगाना है। और ये सब लग जाने के बाद उल्टा साइड में जो पिन है उनको थोड़ा सा बेंड कर दिया ताकि ये ना गिर जाए। उसके बाद दोस्तों इसको सोल्डरिंग करना है, तो इस तरीके से मैंने सोल्डरिंग कर दिया सारा एलईडीज को और इसको काट दिया। और जो इसके ऊपर पीसीबी में गंदगी था उन सबको साफ कर दिया थिनर या पेट्रोल या कुछ भी से। उसके बाद दोस्तों इस बोर्ड का जो कनेक्शन है वो सब नंबर मैच करा के टेस्ट पॉइंट्स को कनेक्ट कर दिया बोर्ड में। अब देखिए ये घड़ी जो है चालू हो गया। तो ये घड़ी चालू तो हो गया, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम बच गया जो है तीन सेकंड या चार सेकंड बाद ये ऑफ हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन के लिए अलग अलग आइडिया मैंने यूज किया। जो पिछले वाला वर्जन किया था उसमें भी किया था, तो उसमें एक ट्रिपल फाइव आई सी से बनाया था सर्किट जो तीन या चार सेकंड बाद स्विच के कनेक्शन में वोल्टेज देता रहेगा, तो उससे काफ़ी सक्सेसफुल हुआ था, लेकिन वो थोड़ा सा करंट ज़्यादा खींचता है। लेकिन इस वीडियो में जो है मैं क्या करने वाला हूँ, बेसिकली इसमें कुछ और कंपोनेंट्स ऐड करूँगा। यहाँ पर देखिए कुछ स्विच वगैरह है और कुछ रजिस्टर वगैरह लगाने की जगह है और यहाँ पर एलडीआर लगाना है। तो इसमें क्या होगा, जो एलडीआर यहाँ पर होगा वो इस नंबर की इन दोनों सेगमेंट में लगाया, तो इस नंबर में जीरो से नाइन तक कुछ भी नंबर दिखे तो ये या फिर ये, इन दोनों में से कोई भी एक सेगमेंट आपका ऑन रहेगा।
तो हमें ये एलडीआर में जो है वोल्टेज डाउन मिल जाएगी, मतलब एलडीआर की रेजिस्टेंस कम मिलेगी। तो इसको एक वोल्टेज डिवाइडर में लगा हुआ है, ये पॉजिटिव से ये रजिस्टर आ रही है और एलडीआर जाके नेगेटिव में लग रहा है। तो मिडिल पॉइंट जो है उसमें अगर सेगमेंट जलती है तो वोल्टेज लो रहेगी और अगर सेगमेंट ऑफ हो जाता है तो उस पॉइंट का वोल्टेज हाई हो जाएगी और वो स्विच के साथ कनेक्ट होगा एक जंपर से। तो क्या होगा, वो जैसे ही आपका सेगमेंट ऑफ हो जाएगा तो जंपर से जो स्विच है उसमें हाई वोल्टेज चला जाएगा, स्विच दब जाएगा। यहाँ पर एक डायोड लगाया, डायोड क्या करेगी, जो पावर सप्लाई है उसमें वोल्टेज थोड़ा सा कम करेगा क्योंकि हम फोर वोल्ट से इसको सप्लाई देंगे, तो थोड़ा सा कम करके थ्री पॉइंट थ्री जैसा करेगा। और इसमें रिवर्स पोलैरिटी की प्रोटेक्शन देगी, मतलब अगर हम लोग बैटरी उल्टा लगा देते हैं तो ये नहीं चलेगा, ख़राब नहीं होगा। और इसके साथ एक कैपेसिटर भी लगा दिया, सप्लाई की स्टेबिलिटी बना रहेगा इससे। तो चलिए इस चीज़ को ऑन कर देते हैं और देखिए ये ऑन हो चुका है और ये फिर से ऑफ हो जा रहा है ऐसे तीन सेकंड बाद, क्योंकि हमने यहाँ पर जंपर नहीं लगाया। तो जंपर की सिस्टम मैंने इसलिए किया ताकि यहाँ पर जब हम लोग टाइम सेट करेंगे तब ये जो है इसको ऑन ऑफ ऑन ऑफ ना कर दे, मतलब स्विच को दबा ना दे, इसलिए। तो ये जो जंपर है इसको खोल देंगे तो ऑटो ऑन का जो फैसिलिटी है वो ऑफ हो जाएगी और जब इसको लगा देंगे तो ऑटो ऑन फैसिलिटी चालू हो जाएगी। तो देखिए अभी ऑटो ऑन फैसिलिटी चालू है, ये ऑफ होते ही तुरंत ऑन हो जाएगा। देखिए तो ये जैसे ही ऑफ होगा एलडीआर की जो रेजिस्टेंस है वो बढ़ जाएगी और जो मिडिल पॉइंट की वोल्टेज बढ़ जाएगी और वो स्विच में पॉजिटिव जो सप्लाई है वो दे देगा और स्विच पॉजिटिव सप्लाई देने से एक्टिव होता है। तो इस तरीके से ये हमेशा इस घड़ी को एक्टिव रखेगा। लेकिन ये कभी दो या तीन घंटा बाद एक बार अगर मिस कर दिया तो ये ऑफ होके ही रह जाएगा, तो आपको जंपर को खोल के फिर से देना पड़ेगा। तो ये एक कन्वीनियंट सोल्यूशन नहीं है, जो ट्रिपल फाइव आई सी से बनाया था वही कन्वीनियंट लगा मुझे। तो इससे क्या होगा, ट्रिपल फाइव आई सी तीन या चार सेकंड बाद बाद एक एक बार पल्स देगा स्विच में, तो ही ये चलता रहेगा। थोड़ा सा करंट ज़्यादा खाएगा। ट्रिपल फाइव आई सी चलने में लगभग पाँच सात मिली एम्पियर ज़रूरत होता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में बताएं। इस वीडियो में जो अपग्रेडेशन किया ये आपको अगर पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही इनोवेटिव और इंटरेस्टिंग न्यू कंटेंट पाने के लिए। दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तो फ्रेश एंड न्यू आइडिया।